नमस्कार, आशीष मित्तल फ्रॉम आर्सन वुड्स। एक और मंदिर का डिजाइन, एक और इसलिए क्योंकि मैं आपको 100 से ऊपर मंदिर के डिजाइन दिखा चुका हूं और यूट्यूब पे अगर आप जाएंगे और मंदिर सर्च करेंगे तो बहुत सारी वीडियो आपको आर्सन की मिलेंगी। सिर्फ डिजाइन ही नहीं, बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है हमने वास्तु के बारे में, सिटिंग हाइट के बारे में, दिया ट्रे, भोग ट्रे, गोपुरम, डिजाइन, पूजा ट्रेडिशन, वास्तु, ये सब पॉइंट्स काफी डिटेल में कवर किए हैं हमने बहुत सारी वीडियोस में। और एक और मंदिर आज मैं दिखा रहा हूं आपको। ये मंदिर है 6 feet left to right, height total 8 feet है गोपुरम के साथ, और फ्रंट टू बैक है ये 24 इंचेस 2 फीट। जैसा कि हमने पहले भी बात की थी कि अगर आपको खड़े होकर पूजा करनी है तो आप देख सकते हैं ये ऑप्टिमम प्रॉपर हाइट है, टू एंड हाफ फीट का प्लेटफॉर्म है 30 इंच का, और साथ में है इसमें यहाँ पर दिया ट्रे। दिया ट्रे के बाद हमारे पास इसमें ड्रॉवर्स हैं, 1 2 3 ड्रॉवर्स, और साथ में है बहुत बड़ी कैबिनेट, ओपन कैबिनेट। और डिजाइन की बात करें, कलर की बात करें और काम की बात करें तो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत डिजाइन है। साथ ही साथ काम जो इस पे है, कार्विंग का वर्क, ये अपने आप में मास्टर आर्टिसंस की कला दिखाता है। हैंड वर्क है, हाथ से होता है सारा काम, ड्राइंग, डिजाइनिंग, उसके बाद पे-, अ, अ, फिनिशिंग, पेंटिंग का काम, फिटिंग, सारा काम, और बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं ऐसा कुछ बनाने के लिए जो आपके सामने दिख रहा है। जैसे मैंने टीक वुड की बात करी तो आप देख सकते हैं किस तरह से इतने खूबसूरत रेशे इस पर दिख रहे हैं इसके, और ये टीक वुड का टेक्सचर है, नेचुरल टेक्सचर। और इसी वुड के अगर आप फ्रंट पर देखेंगे तो ये कार्विंग आ गई है, और कार्विंग में रेशे इतने क्लियर नजर नहीं आते, प्लेन पर बहुत क्लियरली विजिबल होते हैं। वर्क, डिजाइन, कलर, साइज सब क्लाइंट चॉइस है, जैसा क्लाइंट ने पसंद किया। ये यूनिट जारी है पटना। हम इंडिया में भी डिलीवर करते हैं, इंडिया के बाहर भी हर जगह डिलीवर करते हैं। और अगर आप हमारी वेबसाइट पर टेस्टिमोनियल सेक्शन देखेंगे तो हजारों मंदिर हमने बनाए हैं और ऑलरेडी पूरी दुनिया में भेजे हैं। अगर आप भी अपने घर के लिए कोई अच्छा मंदिर देख रहे हैं वास्तु के अनुरूप, अपने पूजा ट्रेडिशन के अनुरूप, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। पूजा ट्रेडिशन की अब मैंने बात करी तो होता क्या है कि काफी लोग प्रेफर करते हैं गोपुरम, जैसे आप उस पर देख रहे हैं, काफी लोग ऊपर प्लेन, अ, यूज करते हैं। ट्रे की बात की तो ट्रे इसमें दिया ट्रे है। अगर आपको भोग ट्रे चाहिए, बड़ी ट्रे चाहिए, वो भी बन सकती है, उसका भी इशू नहीं है। काफी लोग प्रेफर करते हैं डोर वाला मंदिर, तो जैसा आपको चाहिए डोर वाला मंदिर बना देंगे। तो आप बताइए आपको क्या चाहिए, किस तरह का आपको मंदिर पसंद है, वैसा हम आपके लिए बना कर देंगे और आपके घर डिलीवर करेंगे।
मुझे आशा है आपको हमारा काम पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ हमें बताइए। कोई आपको लगता है कि हम और किसी चीज़ में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं हमारी वीडियो में, हमारे काम में, तो प्लीज़ अपनी सजेशन ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।